Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. NCL special live test part one का वीडियो मैं अपलोड कर दिया हूँ, तो पार्ट टू का वीडियो अभी बाकी था, इसीलिए मैं आज अपलोड कर रहा हूँ। ठीक है, तो पार्ट टू का वीडियो में रहेगा टोटल सिक्सटी क्वेश्चंस, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि इसमें जो जो क्वेश्चन था बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं सिलेक्ट किया था। तो आज का वीडियो आप लोग पूरा देखना, अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना, क्योंकि आप लोग लाइक नहीं करते हैं, अगर लाइक करते हो तो मेरे को भी मोटिवेशन मिलता है। और आप लोग जो बोल रहे सरकार का अगेंस्ट कैंपेन करने के लिए, मैं भी आप लोगों का साथ हूँ। मैं भी बहुत जल्दी अब वीडियो लाने वाला हूँ, क्योंकि जैसे यूथ युवा एक साथ खड़ा होके कैंपेन कर रहे हैं वैसे ही करते रहे, मैं भी साथ हूँ। ठीक है, मैं भी अप, मैं भी यूट्यूब चैनल में मेरा वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि मैं आप लोगों का भी आप लोगों का ही साथ हूँ। और ये वीडियो देखने के बाद, इस वीडियो के बाद ही मैं वो वीडियो लाने वाला हूँ। ठीक है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। मैं तो आज का first question forty one number, what should be the nominal pitch of a hacksaw blade for cutting soft material. Soft material, नरम मटेरियल काटने के लिए, नरम सामग्री काटने के लिए हम लोग हैक्सो जो यूज़ करते हैं उसका नॉमिनल पिच क्या होना चाहिए। तो एक ट्रिक्स बता देता हूँ, जब भी सॉफ्ट सॉफ्ट और सॉलिड मेटल बोलता है, सॉलिड ब्रास की जो भी है, सॉफ्ट एंड सॉलिड, तब भी हो जाएगा one point eight M M pitch. ठीक है, और जब बोलेगा थिन और हार्ड जॉब, तब हो जाएगा zero point eight M M pitch. ठीक है, तो आप लोग याद रखना, दो दो अगर सॉफ्ट और सॉलिड को याद रखेंगे तो बाकी तो याद रखना ही नहीं है, तो zero point eight M M answer हो जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का मुताबिक इसका right answer one point eight M M. Next, point angle of centre punch is made at an angle of. जो सेंटर पंच होता है उसका पॉइंट का एंगल क्या होता है? तो सेंटर पंच का पॉइंट का एंगल होता है नाइन्टी डिग्री। जैसे हम लोग जानते हैं कि पांच का जो पांच का जो फ्रंट पोर्शन रहता है, टिप पोर्शन रहता है, वो हार्डन एंड टेम्पर्ड होता है। ठीक है, हार्डन एंड ग्राउंड भी होता है। तो ये जो बनता है पांच बनता है, हाई कार्बन स्टील से बनता है। ये पांच हम लोग पंचिंग पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। पांच दो टाइप्स का, एक होता है सेंटर पंच, एक होता है डॉट पंच। सेंटर पंच का 90 डिग्री एंगल है। जब हम लोग सेंटर ड्रिलिंग करते हैं उससे पहले सेंटर पंच करना चाहिए प्रॉपर सीटिंग के लिए, ड्रिल का प्रॉपर सीट देने के लिए, जगह देने के लिए। और डॉट पंच एक होता है थर्टी डिग्री, एक होता है सिक्सटी डिग्री। सिक्सटी डिग्री को sixty degree dot punch witness mark के लिए यूज़ होता है, और थर्टी डिग्री डॉट पंच को बोलते हैं प्रिक पंच, जो हम लोगों का डिवाइडर को पोजीशन देने में काम में आता है।
Next question, a tapered workpiece has a large diameter D 80 mm and small diameter D 70 mm and tapered is 1 by 20. Find the length of the taper in mm. तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टेक्निकल से जितना सारा मैथ होता है तो मैं जब भी एग्ज़ाम लूँगा वो math each and every paper में मैं दे दूँगा, जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग कॉपी में ये वाला जो टेक्निकल का जो मैथ होगा वो अलग कॉपी में आप लोग नोट्स डाउन करते रहना, ठीक है। तो आज बोल रहा है कि बिग डायमीटर 80, स्मॉल डायमीटर 70 और जो टेपर्ड मतलब ये होता है कॉनिसिटी, ठीक है, वन बाई ट्वेंटी। तो हम लोग जानते हैं कॉनिसिटी का एक फॉर्मूला होता है, conicity is equal to D minus D by L, ठीक है, लेंथ ऑफ टेपर, एल मतलब लेंथ ऑफ टेपर। तो हम लोगों को लेंथ ऑफ टेपर लेंथ ही चाहिए, तो ये वाला फॉर्मूला में अगर डाल देंगे, के मतलब कॉनिसिटी इधर डालेंगे, डी का जगह 80 और स्मॉल डी का जगह 70 डाल देंगे और एल का वैल्यू निकल जाएगा। देखते हैं कैसे निकलता है। One by twenty, eighty minus seventy by L, तो one by twenty ten by L, तो जब जाएगा L is equal to two hundred हो जाएगा, 200 मिलीमीटर। तो देख सकते हैं कि इसका जो राइट आंसर है 200 मिलीमीटर है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Guilbaut shears is also called as. जो गिल्बो शियर होता है हम लोग जानते हैं जब कोई भी स्मॉल मेटल थिकनेस मेटल होता है, कम, कम पत, मतलब पतला जो सीट होता है, पतली पतली सीट को काटने के लिए हम लोग स्निप यूज़ करते हैं, स्निपर जिसको बोलते हैं, वो 1.2 एम एम थिक मेटल को काट सकते हैं, उससे ज़्यादा काट नहीं सकता हूँ। तो उससे ज़्यादा मेटल को काटने के लिए हम लोग सीआर यूज़ करते हैं। तो जो हाइड्रोलिक सीआर होता है उसमें एक क्वेश्चन आता है जो कौन सा सीआर में कोई भी आवाज़ वगैरह कुछ नहीं होता, तो हाइड्रोलिक सीआर में होता है। और जो यूनिवर्सल कॉम्बिनेशन सीआर होता है उसको बोलते हैं गिल्बो सीआर। तो गिल्बो सीआर के बारे में थोड़ा देख लेते हैं, ठीक है। बोल रहा है कि Irwin Gilbough has made this, इधर पे मेड होगा, ठीक है, मेड दिस। जो आर्विन गिल्बो है वो ये वाला जो गिल्बो सीआर है वो बनाया था, इसलिए उसका नाम का अकॉर्डिंग हम लोग इसका नाम रख दिया गिल्बो सीआर, ठीक है। It is also called as universal combination shear.
मतलब its blade are design for universal cutting. It's, इसका जो ब्लेड है यूनिवर्सल कटिंग करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। जैसे स्नीपर होता है वो बेंड स्नीपर होता है और एक होता है स्ट्रेट स्नीपर। स्ट्रेट स्नीपर जो बहुत बड़ा मतलब लार्ज सर्कल को काटने के लिए यूज़ होता है और स्ट्रेट लाइन में काटने के लिए यूज़ होता है। लेकिन ये जो स्नीपर है ये इंटरनल जो इंटरनल कटिंग के लिए यूज़ होता है, एक्सटर्नल कटिंग के लिए यूज़ होता है, स्ट्रेट कटिंग के लिए भी यूज़ होता है। मतलब जो बेंच, जो बेंच स्निप और स्ट्रेट स्निप दोनों अलग-अलग हैं, उन दोनों का जो अलग-अलग काम है वो अकेला काम करता है, इसीलिए इसको नाम है यूनिवर्सल। कोई भी काम इससे हो सकता है, इंटरनल एक्सटर्नल स्ट्रेट लाइन में काट सकता है, कोई भी कर्व में काट सकता है, राइट हैंड भी काट सकता है, लेफ्ट हैंड भी काट सकता है, इसीलिए इसका नाम है गिल्बो सियर और यूनिवर्सल कॉम्बिनेशन सियर। ठीक है, कॉम्बिनेशन मतलब जो बेंट स्निप का और जो स्ट्रेट स्निप है उसका कॉम्बिनेशन में बना है, इसीलिए गिल्बो 950 है, उसका जो जॉइंट होगा वो नट एंड बोल्ट से जॉइंट होगा। ठीक है, nut and bolt. Next question, each and every point आप लोगों को जानना चाहिए क्या है नहीं है। ठीक है, if a pump can raise 100 litre of water through a height of 200 metre in 1 minute, how much work it can be do in 1 hour. मतलब बोल रहा है कोई भी एक पंप 100 लीटर पानी को 200 मीटर हाइट तक ले जा सकते हैं 1 मिनट, एक मिनट में। तो ये कितना वर्क डन कर रहा है एक घंटा में, वो एक मिनट में 100 लीटर वो जो पानी है उसको 200 मीटर हाइट तक ऊंचा लेके जा सकता है। तो इसके, तो इस क्वेश्चन का मुताबिक जो एक घंटा में पंप कितना काम कर रहा है, वर्क डन हो रहा है इसका। ठीक है, तो अगर हम देखेंगे पहले हम लोगों को क्या निकालना, work done equal to, work done equal to force into distance. तो इधर फोर्स क्या है, फोर्स का मतलब बोला है एटलीस्ट इधर क्वेश्चन में ये देना चाहिए था मेरे को, क्वेश्चन में ये लिखना चाहिए था कि एक लीटर इक्वल टू एक के जी का बराबर है। ठीक है, तो 100 लीटर है इसीलिए 100 के जी का बराबर है, एक सौ लीटर सौ के जी का बराबर होगा। तो फोर्स मतलब इधर 100 के जी होगा और जो डिस्टेंस है मतलब वो हाइट है 200 मीटर है। तो वर्क डन निकालने के लिए दोनों आ गया, एक फोर्स आ गया एक डिस्टेंस आ गया, तो हम लोग वर्क डन निकाल सकते हैं। वर्क डन कैसे निकालेंगे, work done equal to force into distance, 200 into 100, ये कितना मिनट में है, एक मिनट में हो रहा है। और बोला सिक्सटी वन मिनट में, मतलब वन, वन आवर में बोला तो वन आवर मतलब सिक्सटी मिनट में कितना होगा, तो सिर्फ सिक्सटी मिनट में वर्क डन किया होगा, वर्क डन दो सौ इंटू हंड्रेड इंटू सिक्सटी हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं अगर टोटल गुना कर देंगे तो आंसर आ जाएगा, टोटल आंसर आएगा twelve into one two three four five five zero. इसको हम लोग लिख सकते हैं twelve into ten to the power five K G metre, क्योंकि फोर्स के जी में है और डिस्टेंस मीटर में है, इसीलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा के जी। अगर ये न्यूटन में रहता फोर्स तो न्यूटन में होता। न्यूटन में करने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, नाइन पॉइंट एट से गुना करना पड़ेगा, लेकिन आंसर जब के जी मीटर में है इसीलिए हम नाइन पॉइंट एट में एट से गुना नहीं किया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन तो देख सकते हैं आंसर आ गया, बहुत इजी क्वेश्चन है, इसीलिए मैं हर एग्जाम में कि कोई भी पेपर में मैं साइंस का क्वेश्चन देता हूँ, वर्क डन का फॉर्मूला, वर्क डन के यूनिट, वर्क डन के यूनिट जब आप लोगों को पता रहेगा केजी पर केजी इंटू मीटर मतलब क्या है, केजी किसका यूनिट है, केजी मास का भी हो सकता, तो मास का जब अगर कुछ दिया रहेगा तो वो हम लोग मास का इधर डाल देंगे, मीटर मतलब डिस्टेंस का लेंथ का दे रहा है तो लेंथ का डाल देंगे तो आ जाएगा। इसीलिए जो यूनिट से हम लोग को आंसर आ जाता है, इसीलिए यूनिट देता है, कभी-कभी क्वेश्चंस भी दे देता हूँ, ठीक है। आप लोग थोड़ा समझ के सॉल्व कर लेना। Next, mass of 75 metre cube of volume of metal is 150 gram, mass of find the mass of 300 metre cube volume of same metal. जब 75 मीटर क्यूब वॉल्यूम है तब उसका वेट है डेढ़ सौ ग्राम, ठीक है, डेढ़ सौ ग्राम आ रहा है। जब हम लोग ऐसे कर सकते हो जो मैथ का फॉर्मूला से पचहत्तर ग्राम पचहत्तर मीटर क्यूब वॉल्यूम में वेट है डेढ़ सौ ग्राम, जब तीन सौ हो जाएगा, जब एक हो जाएगा तब पचहत्तर वन फिफ्टी बटा सेवेंटी फाइव हो जाएगा। जब तीन सौ मीटर क्यूब में कितना होगा वॉल्यूम में वेट, तो डेढ़ सौ इंटू तीन सौ इंटू सेवेंटी फाइव, तो सेवेंटी फाइव से अगर काटेंगे तो दो, टोटल सिक्स हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो शायद आप लोगों को समझ में आ गया। नहीं तो और एक फार्मूला है, इधर से जो वॉल्यूम दिया है और ग्राम दिया है, ठीक है, मतलब एक मास दिया है और एक वॉल्यूम दिया है, तो हम लोग जानते हैं density equal to mass by volume. तो क्या आ रहा है, मास क्या है डेढ़ सौ है और वॉल्यूम क्या है टू, तो क्या आ जाएगा, ये काटेंगे तो इसको अगर काटेंगे तो दो मीटर ग्राम पर मीटर क्यूब आ जाएगा, ठीक है।
एक्चुअली हम लोगों को ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब सीजीएस में इसका यूनिट होता है, लेकिन हम लोग उसको मीटर क्यूब में बदल सकते हैं। तो two density equal to two gram per metre cube, ठीक है। तो बोल रहा है कि 300 ग्राम जब वॉल्यूम है तब उसका मास क्या होगा। तो जैसे हम लोग जानते हैं density equal to mass by volume, ठीक है। तो डेंसिटी बोल दिया दो और इधर मास कुछ जानता नहीं है, तो mass is equal to mass ही रहने दो, और वॉल्यूम क्या बोल रहा है, जब वॉल्यूम 300 दिया है तो 300 दिया तो मास इक्वल टू 300 इंटू दो दो हो जाएगा, ठीक है। तो मास इक्वल टू 300 इंटू दो is equal to six hundred. देखो मैथ, साइंस का मैथ की कोई भी मैथ है सॉल्व करने का बहुत सारा तरीका होता है। मैं जो बता रहा हूँ वो तुम्हारा, तुम भी अलग तरीके से बता सकते हो, तो कोई भी गलत नहीं है, सिर्फ आपका समझने के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। मैं जैसे इजीली मैथ का नियम मैं सॉल्व कर दिया, पचहत्तर मीटर की वॉल्यूम में अगर डेढ़ सौ ग्राम वेट होता है तो 300 मीटर की वॉल्यूम में वेट कितना होगा, इजीली निकाल सकता है। नहीं तो हम लोगों को डेंसिटी निकालना पड़ेगा, डेंसिटी निकालने के बाद ही आप लोग मास निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिक्स हंड्रेड। तो मैं कोशिश करके देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा से आप लोगों को each and every point clear कर रहा हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना। जब आप लोग लाइक करते हैं मेरे को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता नहीं, लगता है कि नहीं आप लोगों से भी, आप लोगों के लिए वीडियो बनाना चाहिए मेरे को। तो आप लोग प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, अच्छा लगेगा और मैं भी और भी अच्छा अच्छा वीडियो बनाते रहूँगा, ठीक है। तो बोल रहे ऐसा यूनिट ऑफ हीट, हीट का ऐसा यूनिट क्या है? हीट का ऐसा यूनिट होता है जूल, ठीक है। तो अगर बात करेंगे वोल्ट किसका यूनिट है, वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस के यूनिट है, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस वोल्टेज का यूनिट है, ठीक है। और जो केल्विन है और जो डिग्री सेल्सियस है, तो केल्विन टेम्परेचर का एसआई यूनिट है, एसआई पद्धति में यूनिट है केल्विन, और डिग्री सेल्सियस भी टेम्परेचर का यूनिट है। तो आप लोग ईच एंड एवरी पॉइंट याद रखना। Convert 60 degree Celsius to Fahrenheit, Fahrenheit में 60 डिग्री सेल्सियस का वैल्यू क्या होगा? तो, तो आप लोग जैसे जानते हैं कि जब सेल्सियस से फ़ारेनहाइट की फ़ारेनहाइट से सेल्सियस में बदलना पड़ता है तब एक फॉर्मूला यूज़ होता है जो होता है C by five is equal to F minus thirty two by nine. तो इस पेपर में मैं दी, दी इस पेपर में मैं दिया है कि सेल्सियस से फ़ारेनहाइट में जब अगला बार होगा तब दे देंगे सेल्सियस से केल्विन, सेल्सियस से र्यूमर स्केल में कि क्या कैसे बदलना है, सब मैं एक एक करके दिखा दूंगा। आप लोग सिर्फ जानते हैं कि सेल्सियस से फ़ारेनहाइट में कैसे बदलना पड़ता है, लेकिन सेल्सियस से केल्विन में भी आप लोग बदल सकते हैं। तो कैसे बदलना पड़ता वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में कि नेक्स्ट जो एग्ज़ाम होगा उसमें मैं दे दूंगा, ठीक है। तो आप लोगों का पूरा जो कन्वर्सन है वो आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। तो, तो फॉर्मूला में डाल देते सी बाई फाइव, मतलब सी बाई फाइव, सी का जगह अगर सिक्सटी लिख देंगे और सी को काट देंगे, F minus thirty two by F minus thirty two by nine, ठीक है। तो फाइव ट्वेल्व ज़ार सिक्सटी, तो ट्वेल्व इंटू नाइन अगर करेंगे तो F minus thirty two is equal to twelve into nine is equal to one zero eight, ठीक है। तो जब F is equal to one zero eight plus thirty two, तो क्या हो जाएगा, total F is equal to हो जाएगा वन फोर्टी डिग्री, ठीक है। तो आंसर आ गया है। तो कोई भी अगर ये फ़ारेनहाइट में अगर सिक्सटी दे देता तो अगर बोलता कि सेल्सियस में बदल ब, मतलब कन्वर्ट करने के लिए, तब हो जाता यही formula F minus thirty two by nine. सिर्फ ये फ़ारेनहाइट का वैल्यू दिया है इसलिए फ़ारेनहाइट का जगह सिक्सटी डाल देते, ठीक है। तब सेल्सियस को निकालना पड़ता, सी को निकालना पड़ता, ठीक है। तो शायद आप लोगों को समझ में आ गया। Next question, the size of the shaper is specified by, जो शेपर मशीन का साइज होता है वो स्ट्रोक का लेंथ का ऊपर डिपेंड करता है। स्ट्रोक का लेंथ जितना होता है उसका ऊपर डिपेंड करता है, उसका ऊपर डिपेंड करता है शेपर का साइज, ठीक है। तो this is the right answer. और क्वेश्चन में पूछता है कि कटिंग स्ट्रोक और रिटर्न स्ट्रोक का रेशियो क्या है, तो थ्री is to to होता है। तो कभी-कभी घुमा के भी देता है, कभी-कभी ऐसे लिख ऐसे देता है फॉरवर्ड स्ट्रोक और रिटर्न स्ट्रोक का सेम है three is to two. Cutting stroke को फॉरवर्ड बोल रहा है, ठीक है, और रिटर्न स्ट्रोक को बैकवर्ड भी बोल सकता है। और जब घुमा के देता है कि बैकवर्ड स्ट्रोक और फॉरवर्ड स्ट्रोक, तो तब हो जाएगा टू इज टू थ्री। तो ये हम लोगों को देखना पड़ेगा कि क्वेश्चन में क्या दिया है। कभी-कभी हम लोगों को मतलब कंफ्यूज करने के लिए घुमा के दे देते हैं, जैसे बैकवर्ड स्ट्रोक को पहले देते तो उसके बाद फॉरवर्ड स्ट्रोक, तो अब हम लोगों को घुमाना पड़ेगा ना, तो टू इज टू थ्री हो जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन है। Next, identify which type of mechanism of shaper produces less noise. हम पहले ही बता दिया कि कम साउंड उत्पन्न करता है। जब हम लोग crank and slotted mechanism use करते हैं बहुत ज़्यादा साउंड, साउंड होता है। तो जब हाइड्रोलिक सिस्टम हम लोग यूज़ करते हैं बहुत ही स्मूथली शेपर इसका ऑपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोलिक इसीलिए हम लोग यूज़ करते हैं। Next question, which type of city is geographically famous as कोयला नगरी? कोयला नगरी के लिए फेमस है धनबाद, ठीक है। तो एनसीएल के लिए ऐसे ही बहुत इजी इजी जी के एनसीएल में आता है। तो एनसीएल में जी, जैसे जी के आता है वो भी मैं क्लास में लेके आऊँगा, एक वीडियो में बता दूंगा, एक दो सौ जी के बता दूंगा, जिसमें से आप लोगों का शायद कम होना जाएगा, ठीक है। तो next question, the quality control allows at the most 0.4% defective parts. Quality control कितना परसेंट डिफेक्टिव पार्ट को अलाउ करता है? 0.4%। और हाउ मेनी, जब 500 पार्ट हम लोग बनाएंगे, 500 अगर पार्ट बनाएंगे तो क्वालिटी कंट्रोल कितना पार्ट्स को वो डिफेक्टिव होगा तो तब अलाउ करेंगे। तो मैक्सिमम 0.5, 0.5 से अगर जब परसेंटेज है जब गुना कर देंगे तब क्या हो जाएगा, दो, जब कट जाएगा तब दो आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो अगर 0.4% मीनिंग क्या है, मतलब 100 में 0.4% वो अलाउ करेगा। तो जब बोलेगा 100 में अगर 0.4% अलाउ करेगा तो 500 में एक में क्या करेगा, इसका डिवाइड कर दो, 500 में क्या करेगा इंटू 500 कर दो, आ जाएगा आंसर। इसका जब दो शून्य काट जाएगा तब आंसर आ जाएगा 2, ठीक है। दो पार्ट्स अगर मैक्सिमम डैमेज हो होता तो वो अलाउ कर सकता, उससे ज़्यादा होगा तो अलाउ नहीं करेगा, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा 2। नेक्स्ट, मैं बहुत ही अच्छा तरीके से आप लोगों को समझाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ, शायद आप लोगों को समझ में आ जाएगा, आ जाएगा तो ज़रूर लाइक करना। According to Ohm's law voltage is equal to, Ohm का लॉ का हिसाब से वोल्टेज का हम बोल दें कि वोल्टेज का फॉर्मूला होता है वोल्ट, ठीक है। तो ऐसे लिख सकते हैं वोल्ट ऐसे इधर लिखा है, तो वोल्टेज को भी से डिनोट करते हैं, तो voltage equal to I into R. तो आप लोग जानते हैं कि आई का मतलब क्या है, आर का मतलब क्या है। आई का मतलब होता है करंट, आर का मतलब होता है रेजिस्टेंस, ठीक है। रेजिस्टेंस का यूनिट होता है ओहम और जो आई का करंट का यूनिट होता है वो होता है एम्पियर, ठीक है। आप लोग प्लीज़ याद रखना। Next, the electrical tools use for cutting PVC tubes, metal pipes, metal frames जो टूल यूज़ होता है पीवीसी ट्यूब को, मेटल पाइप को, मेटल फ्रेम को कटने के लिए, वो क्या यूज़ होता है? कटने के लिए हम लोग हैक्सो यूज़ करते हैं ना, पोकर के लिए थोड़ी ना यूज़ करेंगे। पोकर यूज़ हम लोग करते हैं जब हम लोग हीट ट्रीटमेंट करते हैं, तब हम लोग को कोयला को हटाने के लिए, कोयला को हटाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं पोकर। क्लॉ हैमर हम लोग नेल को, कोई भी एक नेल है उसको उठाने के लिए हम लोग क्लॉ हैमर यूज़ करते हैं। मैलेट जो सॉफ्ट हैमर होता है वो हम लोग जब सॉफ्ट प्रेस करना पड़ता तब हम लोगों को मैलेट यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। तो हैक्सो हो जाएगा कटिंग के लिए। Next, which one of the following process does not require filler material. कौन सा प्रोसेस में फिलर मटेरियल का कोई भी ज़रूरी नहीं है? आर्क वेल्डिंग में लगता है, गैस वेल्डिंग में लगता है। तो आप लोग देखें फिलर मेटल जैसे वो उधर ही जब आर्क वेल्डिंग में फिलर मेटल यूज़ होता है इलेक्ट्रोड का रूप से, गैस वेल्डिंग में फिलर मेटल यूज़ होता है। जब रेजिस्टेंस वेल्डिंग होता है तो उसमें यूज़ नहीं होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस वेल्डिंग में क्या होता है, जैसे हम बोल दिया कि जब करंट का जब करंट जब आता है तो रेजिस्टेंस की वजह से हीट उत्पन्न होता है तो गल जाता है, तो गलने के बाद ऑटोमेटिकली उन लोग ज्वाइंट हो जाता, ठीक है। Next question, which one of the following operation that can not be done on slotting machine. Slotting machine मतलब क्या है? स्लॉट मतलब ज़्यादातर स्लॉट करता है। स्लॉटिंग मशीन कौन सा काम कर नहीं सकता, क्वेश्चन के हिसाब से यही बोला है। तो थ्रेड स्लॉटिंग मशीन कट नहीं सकता, गियर कट सकता, गियर कट सकता, जैसे गियर ऐसा है, ऐसे थोड़ा गैप है, ऐसे थोड़ा गैप है, तो फिर ऐसा है, तो ऐसे स्लॉटिंग कर सकता है, ऐसे स्लॉट बना सकता है। लेकिन डबल डबटेल कर सकता है। डबटेल मतलब जैसे हम लोग का डबटेल फिटिंग होता है, ठीक है, तो ऐसे डब डबटेल कर सकता है, लेकिन थ्रेड नहीं कर सकता। थ्रेड वो हेलिकल एंगल होता है ना, हेलिक्स एंगल होता है, इसीलिए थ्रेड नहीं कर सकता है। Next question, one gallon is, एक गैलन इक्वल टू क्या होता है? एक गैलन इक्वल टू होता है four point five four six litre. तो कभी कभी पूछता है कि one US gallon equal to, तो one US gallon equal to क्या होता है? One US gallon equal to होता है three point seven eight five litre, ठीक है। तो एक गैलन है, जब नॉर्मल गैलन पूछेगा तो हो जाएगा four point five four six litre, जब वन यूएस गैलन बोलेगा तब हो जाएगा seven point eight five, three point seven eight five litre, ठीक है। तो एक स्टूडेंट मेरे को बोला कि नहीं, one gallon equal to three point seven eight five litre हो जाएगा, तो उसको मैं बता दिया कि वन गैलन जब बोलेगा तब ये लीटर होता है four point five four six, और ये बोलता है one US gallon, US gallon पूछा है, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ ये वाला दोनों पॉइंट्स याद रखना, क्योंकि <clears throat> दोनों से क्वेश्चन आ सकता है।
तो जो मिस्टेक किया, जो जो मिस्टेक किया था, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट ये भी जानते हैं, जो जो मिस्टेक किया तो उन स्टूडेंट को बोलूँगा कि मिस्टेक हर आदमी करता है, मिस्टेक हर आदमी करता है। जो मिस्टेक से कुछ सीखता है उसके लिए अच्छा है, और जो मिस्टेक से कुछ सीखता नहीं है उसके लिए बुरा है। तो मैं यही बताऊंगा, जो जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ और जो जो आप लोगों का जो जो क्वेश्चन मैं सॉल्यूशन बता, जो जो क्वेश्चन का मैं सॉल्यूशन बता रहा हूँ और जहाँ जहाँ आप लोग मिस्टेक किया है वो वाला पॉइंट आप लोग देख लीजिए और पूरा वीडियो भी आप लोग देखिए, क्योंकि जहाँ पे आप लोग मिस्टेक किया वो वाला तो मैं पूरा क्लियर कर दिया हूँ। और इधर से आप लोग अगर सीख लीजिए कि बाद में मिस्टेक मत करिए। अगर इधर सीखने के बाद में अगर ज़िंदगी में फिर से मिस्टेक नहीं करोगे तो तुम्हारे लिए अच्छा है, नहीं तो फिर से अगर एक क्वेश्चन दूसरा पेपर में आएगा फिर मिस्टेक करोगे तो तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए ख़राब है, ठीक है। तो यही बताऊंगा कि जो जो क्वेश्चन बताऊंगा, जो जो मैं वीडियो बनाता हूँ आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, पूरा वीडियो देखना, ठीक है। तो next question, at what temperature are the gauges kept in the inspection room. तो ये जो क्वेश्चन है ज़्यादातर स्टूडेंट ट्वेल्व ट्वेंटी डिग्री एफ को राइट आंसर दिया है, क्योंकि हम लोग पर क्या है कि ट्वेंटी डिग्री ट्वेंटी डिग्री, तो ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड में है। तो मैं थोड़ा घुमा के दिया, हम भी चेक करना चाहते थे कि आप लोगों का प्रिपरेशन कैसा है, आप लोगों का जनरल नॉलेज कैसा है, कि ये जो घुमा के दिया आप लोगों को समझ में आएगा कि नहीं। तो जैसे मैं बोला कि जानते हैं कि ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड में हम लोग गेजेस को रखते हैं इंस्पेक्शन रूम में, तो ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड को हम लोगों को फ़ारेनहाइट में बदलना है। तो फ़ारेनहाइट में बदल के आप लोग दिखाया, जैसे हम बता दिया ना, C by five is equal to F minus thirty two by nine. तो आप लोग प्लीज़ सॉल्व करिए। सी का जगह अगर हम लोग ट्वेंटी लिख देंगे तो क्या होगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो ये जब ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो thirty six is equal to F minus thirty two, तो एफ is equal to हो जाएगा thirty two plus thirty six, तो टोटल आ जाएगा F is equal to sixty eight, ठीक है। तो बहुत इजी क्वेश्चन है, मैं पहले ही बता दिया कि कैसे सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी नाइन नंबर का, which of the following is the heaviest metal. Heaviest metal कौन सा है? तो ज़्यादातर स्टूडेंट इसका आंसर किए है लीड। तो हम बता देते हैं लीड हेवीएस्ट मेटल नहीं है। ज़्यादातर स्टूडेंट लीड को ही सिलेक्ट किया क्योंकि जिसका स्पेसिफिक ग्रेविटी जितना ज़्यादा है वो उतना ही ज़्यादा हेवी है। तो सबसे ज़्यादा स्पेसिफिक ग्रेविटी है ऑस्मियम का। ऑस्मियम का स्पेसिफिक ग्रेविटी 22.48 है, ठीक है। तो 22.48 मतलब बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक ग्रेविटी सबसे ज़्यादा है, इसीलिए इसका वेट सबसे ज़्यादा है, ये सबसे ज़्यादा हेवी है। तो अगर पूछता है कि जो लाइटेस्ट मेटल क्या है तो ज़्यादातर सिलेक्ट करेगा कि एल्यूमिनियम, लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से एल्यूमिनियम हो सकता, लेकिन जब ऑप्शन में लिथियम रहेगा लिथियम। तो lithium is the right answer. Lightest metal is the lithium, क्योंकि इसका जो स्पेसिफिक ग्रेविटी वो होता है 0.53 समथिंग होता है, ठीक है। और जब एल्यूमिनियम का होता है, एल्यूमिनियम का होता है 2.7, मतलब एल्यूमिनियम से भी बहुत ज़्यादा कम है। तो आप लोग याद रखिए सबसे हेवीएस्ट मेटल ऑस्मियम, सबसे जो लाइटेस्ट मेटल वो होता है lithium. Next question, coarse grade hacksaw blade shape. जो कोर्स ग्रेड होता है, कोर्स ग्रेड का जो पीच होता है हैक्सो का 1.8 M M. Coarse grade hacksaw blade का कितना टीथ रहता है, 14 टू 18 टीथ रहता है, ठीक है। एक इंच में 14 टू 18 टीथ रहता है। The type of fit achieved when the female part is fitted to assemble with male part is. जब कोई भी असेंबली करना है उसमें फीमेल पार्ट को अगर हीट करने के बाद मेल पार्ट को फिट करेंगे, उस फिट को बोलते हैं श्रिंकेज फिट, ठीक है। क्योंकि जब भी कोई भी मेटल को जब हीट कर दे तो थोड़ा गल जाता है, तो इसलिए बड़ा हो जाता है, होल भी रहता है तो बड़ा हो जाता है। कभी-कभी क्वेश्चन में आता है एक सर्कुलर डिस्क, डिस्क है, उसके अंदर एक होल है, जब हीट करेंगे तो क्या होगा, तो ये होल बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो एक साइंस में भी क्वेश्चन आता है, तो क्वेश्चन क्या होता है कि होल इंक्रीज हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, इंक्रीज, ठीक है। तो इधर जब बोला है कि जब फीट है, एक सोच लो एक फीट है, ऐसे एक फीट करना है, ठीक है। तो जो फीमेल पार्ट को हीट करेंगे थोड़ा बड़ा हो जाएगा, उसका बाद मेल पार्ट को, ये जो मेल पार्ट होगा मेल पार्ट को फीड करेंगे इधर, ठीक है। तो फीमेल पार्ट की हीट करके मेल पार्ट को फीड करने को बोलता है श्रिंकेज फिट, ठीक है। तो श्रिंक जब भी वो ठंडा हो जाएगा वो तब स्क्वीज हो जाता है, मतलब उसको और भी अच्छा से मेटल को, जो फीमेल मेटल मेल पार्ट है और भी अच्छा से मेल पार्ट को पकड़ लेता है, तो, तो फिट अच्छा हो जाता है। Next, depth of cut by drill in axial direction is called. जब डेप्थ ऑफ कट जो होता है ना, डेप्थ ऑफ कट हम लोग जब देता है एक्सियल डायरेक्शन, उसको बोलता है फीड बोलता है। तो फीड का और एक जो डेफिनेशन होता है वो होता है कि एक रेवोल्यूशन में कितना अंदर जा रहा है उसको बोलता है कि फीड, ठीक है। टूल कितना अंदर जा रहा है, तो इसका जो, उम, यूनिट होता है वो होता है एम एम पर रेवोल्यूशन, ठीक है। जो एक रेवोल्यूशन में कितना एम एम अंदर जा रहा है। और कटिंग स्पीड मतलब एक मिनट में कितना ज़्यादा मेटल कट रहा है, ठीक है। तो एक मिनट मतलब मीटर हो जाएगा, मीटर पर मिनट, ठीक है। तो मिनट इसको मिनट बोलना ही पड़ेगा, एक मिनट में कितना काट रहा है। टर्निंग स्पीड मतलब सेम है, जैसे कटिंग स्पीड वैसे होता है वैसे ही टर्निंग स्पीड है। आरपीएम मतलब होता है रेवोल्यूशन पर मिनट, कितना बार घूम रहा है, जो पुली जो रहता है कोई भी है तो पुली कितना बार एक मिनट में घूम रहा है उसको बोलता है आरपीएम, ठीक है।
Next, the operation of removal of metal by feeding workpiece against rotating cutter is called. कोई भी एक जॉब है जिसमें रोटेटिंग कटर को फीड देते हैं, ठीक है, तो कौन सा ऑपरेशन में देते हैं हम लोग? मिलिंग में देते हैं, रोटेटिंग कटर को फीड देते हैं। ग्राइंड में, ग्राइंडिंग में हम लोग नहीं देते हैं, ग्राइंडिंग में हम लोग जॉब को फीड देते हैं, जॉब को आगे लेके जाते हैं। ड्रिलिंग में भी वैसे फीड नहीं देते हैं। Next question, instrument use to measure temperature. कौन सा इंस्ट्रूमेंट टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए काम में आता है? तो आप लोग जानते हैं कि थर्मोमीटर जो है होता है वो तो टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए यूज़ होता है। जब कैलोरीमीटर बोल देता है, कैलोरीमीटर, तो कैलोरीमीटर क्या काम में आता है? हीट को मेज़र करता है। हीट मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट को बोलते हैं कैलोरीमीटर। बैरोमीटर क्या है? प्रेशर ऑफ एयर, एयर को मेज़र करता है। ओडोमीटर क्या है? ओडो जो दूरत्व क्या बोलता है, डिस्टेंस को मेज़र करते हैं। स्पीडोमीटर जो स्पीड को मेज़र करते हैं, ठीक है। तो वो चारों बता दिया तो आप लोगों को कोई समस्या नहीं होगा। जब बाद में जब कोई भी बैरोमीटर से आएगा तो बैरोमीटर से ज़्यादा क्वेश्चन आता है। नॉन टेक्निकल में बैरोमीटर से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछता है, टेक्निकल में ओडोमीटर से भी पूछता है जो डिस्टेंस को मेज़र करता है, ठीक है, दूरत्व को। Find the number which when multiplied by 26 increased by 625। बोल रहा है कि एक कोई भी नंबर है, कोई भी एक नंबर है जिसका साथ जब 26 गुना कर देंगे तब वो वाला नंबर कितना बढ़ जाएगा, 625 बढ़ जाएगा। समझ में आया, 625 बढ़ जाएगा। मतलब अगर x था तो 625 बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे कर सकते हो 26x equal to x plus 625, ठीक है। तो जब x को इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, 25x is equal to 625। Next line में 25x is equal to 625, ठीक है। जब x निकालेंगे तब क्या हो जाएगा, 25 नीचे आ जाएगा, तो x is equal to 25। तो 25 जब होगा, कोई भी एक संख्या है 25, 25 के साथ अगर 26 गुना करेंगे तो जब टोटल आ जाएगा 650, ठीक है। तो बोल रहा है कि टोटल 625 बढ़ गया, तो सही में बढ़ गया क्योंकि 25 अगर माइनस कर देंगे तो 625 हो जाएगा। तो 25 पहले था, 26 का गुना करने के बाद वो 625 बढ़ गया, तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा 25, ठीक है। तो 25 इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका एक इजी फॉर्मूला भी होता है, वो होता है कि इंक्रीज वैल्यू, जैसा increase value, increase value minus multiplier minus one. Increase value क्या है बोला, क्या इंक्रीज होगा, सिक्स ट्वेंटी फाइव इंक्रीज होगा। और मल्टीप्लायर कितना बोला, ट्वेंटी सिक्स बोला, तो ट्वेंटी सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स ट्वेंटी फाइव हो जाएगा ना, तो उसका साथ अगर माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, six twenty five minus twenty five, तो आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो ये कभी कभी क्वेश्चन घुमा के देते हैं ना, तो ट्वेंटी फाइव का जगह दूसरा कोई संख्या दे देते हो, तो क्या करेंगे, तो इंक्रीज वैल्यू का जगह जो बढ़ता है वो वैल्यू, वो वाला वैल्यू में डाल देंगे, उसका बाद मल्टीप्लाई मतलब किस संख्या से गुना किया वो डालेंगे, उसका साथ माइनस कर देंगे। तो ये वाला फॉर्मूला आप लोग लिख लीजिए। फिर से बोलता हूँ कि इंक्रीज वैल्यू बटा मल्टीप्लायर माइनस वन। नेक्स्ट आप लोग देख सकते हैं कि मैं ईच एंड एवरी क्वेश्चन का इजी सॉल्यूशन बताने का कोशिश कर रहा हूँ। तो लाइक तो आप बनता है, अगर आप लोगों को सही में पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कीजिए और फ्रेंड्स को साथ शेयर कीजिए, ठीक है। बोला कि tap is broken at the surface of the work piece, एक वर्क पीस का सरफेस में टैप ब्रेक हो गया, टूट गया, तो ब्रोकन टैप को, जो टूटा हुआ टैप को निकालने के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो हम लोग यूज़ करते हैं टैप एक्सट्रैक्टर, मतलब एक्सट्रैक्ट जिसको बाहर निकालते हैं उसको बोलते हैं एक्सट्रैक्टर, ठीक है। जब कभी-कभी बोल देता है स्टार्ट जब टूट जाता है तो स्टार्ट को निकालने के लिए क्या करते हैं हम लोग, स्टार्ट एक्सट्रैक्टर यूज़ करेंगे, ठीक है। Next question, ammonium chloride is used as a flux for soldering. Ammonium chloride हम लोग जब यूज़ करते हैं एज ए फ्लक्स, फ्लक्स का रूप से, तब कौन सा मेटल हम लोग सोल्डरिंग करते हैं, तब हम लोग सोल्डरिंग करते हैं स्टील को, ठीक है। तो कभी-कभी दे देता है कि स्टेनलेस स्टील को सोल्डरिंग करने के लिए हम लोग कौन सा फ्लक्स यूज़ करेंगे, यूज़ करेंगे अमोनियम क्लोराइड, जिंक क्लोराइड और हाइड्रोजन क्लोराइड को मिला के जो फ्लक्स होगा, वो तीनों मिला के जो फ्लक्स होता है वो स्टेनलेस स्टील के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। Next question, a man completes a journey in ten hours. एक आदमी कोई भी एक जर्नी को दस घंटा में कंप्लीट करता है। He travels first of the journey at twenty at the rate of twenty one kilometre per hour. मतलब हिंदी में बोल रहा है कि कोई भी एक आदमी दस घंटा में एक जर्नी को कंप्लीट करता है, फर्स्ट हाफ मतलब पाँच घंटा वो ट्वेंटी वन किलोमीटर पर आवर में ट्रैवल किया, और जो सेकेंड हाफ पाँच घंटा वो ट्वेंटी फोर किलोमीटर पर आवर में ट्रैवल किया है। तो इसका टोटल जर्नी क्या है, वो आदमी का टोटल जर्नी क्या है। तो आप लोग जानते हैं कि जब बोल रहा है कि जर्नी मतलब डिस्टेंस क्या है, टोटल कितना डिस्टेंस कवर किया, डिस्टेंस इक्वल टू हम लोग जानते हैं कि स्पीड इक्वल टू टाइम। तो टाइम तो दे दिया दस घंटा, तो स्पीड निकालने का ना, स्पीड क्या है, स्पीड ये जब दो स्पीड दे दिया ना तो ये दोनों स्पीड में डिफरेंस है, तो दोनों स्पीड में जब डिफरेंस आ जाता है तब हम लोग को एवरेज स्पीड निकालना पड़ता है। क्योंकि हम लोग जब भी गाड़ी में ट्रैवल करते हैं तो कब कभी भी जब अगर अब अगर हम लोग साठ किलोमीटर पर आवर में गाड़ी भगा रहे हैं तो साठ किलोमीटर पर आवर में गाड़ी नहीं भगता, कभी कभी कम होता है, कभी कभी ज़्यादा हो जाता है। तो इसलिए इसको एक एवरेज स्पीड निकालना चाहिए। तो स्पीड का जगह हम लोग को एवरेज स्पीड निकालना पड़ेगा। तो एवरेज स्पीड निकालने का एक फॉर्मूला होता है टू इंटू दोनों स्पीड का गुणांकफल Two into twenty four, one into twenty four बटा ट्वेंटी वन प्लस ट्वेंटी फोर, मतलब दो का साथ दोनों स्पीड का गुना कर देंगे बटा दोनों स्पीड को जोड़ देंगे, उसके बाद दस से गुना कर देंगे क्योंकि टाइम है, तो ये स्पीड निकल गई एवरेज स्पीड, ठीक है। अब हम लोग को एवरेज स्पीड निकालना है क्योंकि दोनों अलग अलग स्पीड है, तो एक कांस्टेंट स्पीड में करेंगे और द-, दस से गुना कर देंगे, तो क्या हो जाएगा नेक्स्ट लाइन में टी इक्वल टू दस, तो ऐसे टाइम है दस घंटा, two into twenty one into twenty four, और क्या हो जाएगा जो जोग करेंगे तब हो जाएगा फोर्टी फाइव। तो इसका जब डिवाइड काटेंगे तो क्या हो जाएगा टू नाइन थ्री थ्री जा, आप लोग प्लीज़ काट लीजिए खुद, थ्री एट जा, तो आंसर आ जाएगा टोटल टू ट्वेंटी फोर, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं मैं टो-, टोटली समझ, समझा दिया हूँ। अब अगर आप लोग चाहे तो ऐसे भी कर सकते हो, पाँच घंटा में गया कि twenty one kilometre per hour, तो टोटल कितना डिस्टेंस कवर किया पाँच दस, ठीक है। और बोल रहा है कि ट्वेंटी फोर किलोमीटर पर आवर में गया है पाँच घंटा, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी। तो ये जब करेंगे तो वन ट्वेंटी के साथ जोड़ देंगे तो तब हो जाएगा टू ट्वेंटी फाइव, मतलब इसका आसपास आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन एग्जैक्ट आंसर लाने के लिए हम लोगों को टू ट्वेंटी फोर लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एवरेज स्पीड निकालना पड़ेगा, क्योंकि हम बोल दिया कि कभी मोटर बाइक की कोई भी गाड़ी समा कांस्टेंट स्पीड में नहीं चलता है, इसीलिए कांस्टेंट एवरेज स्पीड हम लोग को निकालना पड़ता है। जब एवरेज स्पीड निकाल लेते हैं तब आंसर यही आ जाता है। जब ऐसे नॉर्मली हम लोग करते हैं उम, दोनों अलग अलग स्पीड देके, तब एक किलोमीटर ज़्यादा हो जाता। कोई बात नहीं, तब भी करोगे तो नियरेस्ट आंसर आ जाएगा। तब भी देख सकते हो टू ट्वेंटी फाइव अगर आंसर आ जाएगा तो हम लोग देख के लगा सकते हैं कि यही आंसर हो जाएगा ऑलमोस्ट, ठीक है। Next A by B is equal to three by two, if A is to B is equal to three is to two, then two A square plus three B square is equal to three A square minus two B square. देख के बहुत बड़ा मैथ लग रहा है कि बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, शायद को अभी के कोई कोई स्टूडेंट आंसर भी नहीं किया, तो बहुत इजी क्वेश्चन है। जैसे मैं सॉल्व कराता हूँ रेशियो का क्वेश्चन, मैं बोल देता हूँ कि ए इज टू बी को हम लोग लिख सकते हैं ए बटा बी is equal to three बटा टू। तो रेशियो में मतलब क्या है, रेशियो मतलब इसका साथ कोई भी गुना है, ए ऐसे भी रख सकती three is to ten, two into ten भी हो सकता ना, तो ये दस दस काट जाएगा, ratio three is to two आ जाएगा। मतलब इसका साथ कोई भी एक संख्या, तीन का साथ और दो का साथ कोई भी एक संख्या गुण हो सकता, मल्टीपल, मल्टीपल हो सकता, ठीक है। तो मल्टीपल क्या करेंगे कि एक्स कर देंगे, थ्री एक्स करेंगे, ए बाई बी करेंगे थ्री एक्स और टू एक्स, ठीक है। तो दोनों वैल्यू निकल गए, ए का थ्री एक्स, बी का टू एक्स। नेक्स्ट लाइन में आप लोग याद रखना दोनों वैल्यू, टू ए स्क्वायर बोला, पहले ऊपर वाला को सॉल्व करेंगे, ठीक है। टू ए स्क्वायर plus three B square, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, टू इंटू ए मतलब थ्री एक्स स्क्वायर और थ्री बी स्क्वायर मतलब टू एक्स स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा थ्री थ्री ज़ार nine eighteen x square plus twelve x square, तो टोटल आ जाएगा थर्टी एक्स स्क्वायर। तो क्या हो गया, ये जो पार्ट है ये हो गया थर्टी एक्स स्क्वायर, ठीक है। और जो नेक्स्ट बोला three A square minus two B square, तो थ्री ए स्क्वायर मतलब three into three x square minus two into two x square, तो सत्ताईस x square minus eight x square क्या हो जाएगा नाइनटीन एक्स स्क्वायर। तो ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा नाइनटीन एक्स स्क्वायर। तो ऐसे होगा ये thirty x square is equal to nineteen x square. तो इसको हम लोग तो इसको हम लोग ऐसे भी लिखते हैं थ्री एक्स स्क्वायर बटा नाइनटीन एक्स स्क्वायर। तो एक्स स्क्वायर जब कट जाएगा तब आंसर हो जाएगा थर्टी इज टू नाइनटीन, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं thirty is to nineteen answer आ गया। बहुत इजी क्वेश्चन है। Next question, which of the following is the unitless. तो कौन सा इसमें किसका यूनिट नहीं है, इकाई नहीं है। तो स्ट्रेन का भी कोई इकाई नहीं रहता, रिलेटिव डेंसिटी का भी कोई इकाई नहीं रहता, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा both A and B. Next question, it in a drill which part helps the coolant to flow to the cutting edge. Drill का कौन सा पार्ट कूलेंट को कटिंग एज तक पहुंचाने में हेल्प करता है, मदद करता है? तो फ्लूइड्स मदद करता है, क्योंकि फ्लूइड का काम होता है जो चिप्स होता है उसको बाहर निकालने का और जो कूलेंट होता है वो कटिंग एज तक पहुंचा देने का, ठीक है। तो फ्लूइड का काम होता है। Next question, what what kind of abrasive cut on wheel should be use to cut concrete stone and masonry. Concrete stone और मैसनरी मतलब कंक्रीट पत्थर और चिनाई को काटने के लिए हम लोग कौन सा एब्रेसिव यूज़ करते हैं? तो हम लोग यूज़ करते हैं डायमंड ग्रिट, ठीक है। और कभी कभी पूछ लेते हैं कि ए एल टू ओ थ्री और S I C silicon carbide, ये दोनों कौन सा किस टाइप एब्रेसिव? ये होता है आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल एब्रेसिव, ठीक है। ये होता है कृत्रिम abrasive. Next, which is the weakest element in the flange coupling joint. जो पाइप फिटिंग जॉइंट होता है उसमें फ्लांज कपलिंग जॉइंट में क्या होता है? Key joint is the weakest joint. कोई भी जगह में अगर वीकेस्ट जॉइंट बोलेगा तो key is the weakest joint, ठीक है। और जो रिबेट होता है, रिबेट होता है एक परमानेंट जॉइंट, ठीक है, आप लोग याद रखना, रिबेट से क्वेश्चन आता है।
A bearing has a nomenclature 6310ZZ. Here 10 is related to, मतलब एक बियरिंग को इंडिकेट कर रहा है क्या 6310ZZ से, तो 10 क्या रिलेटेड है, किसका रिलेटेड है। तो जो जो मेरा S D S C Satish Dhawan space centre का वीडियो पूरा देखा है उन स्टूडेंट को पता है कि इसका आंसर क्या होगा। तो उसमें मैं पूरा बियरिंग का ये जो नोमेनक्लेचर है मैं क्लियर किया था और बहुत सारा मैथ भी सॉल्व किया सॉल्व किया था। तो जो जो वाला वीडियो नहीं देखा है प्लीज़ जाके आप लोग देख लीजिए, ठीक है। और इसका वो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो इधर बोल रहा है कि जो 10 है, 10 इंडिकेट करता है इनर डाया को, और जो 63 है वो आउटसाइड आउटर डाया को इंडिकेट करता है। तो इंडिकेट करता है, लेकिन जो आउटसाइड डाया इनर डाया जो होगा इसका निकालने का एक फॉर्मूला होता है, 10 का साथ अगर 5 गुना कर देंगे तो 50 हो जाएगा, तो इनर डाया का वैल्यू हो जाएगा 50, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं, तो 10 रिलेट क्या कर रहा है, तो 10 इनर डाया का रिलेटेड है। Next question, stainless steel is generally made from iron and dash. Stainless steel हम लोग जानते हैं कि मेड होता है किससे, आयरन एंड क्रोमियम से बनता है। तो कभी कभी निकेल भी दे देता है, तो निकेल भी आंसर हो जाता है, ठीक है। तो chromium is the right answer. Chromium को कैसे दर्शाता है, तो इसका जो फॉर्मूला वो होता है सी आर, ये होता है पोटासियम, ये होता है कैल्शियम, ये होता है हीलियम, ठीक है। आप लोग लिख लीजिए। A train moves from rest attains a velocity 10 meter per second in 5 second, then its acceleration is. कोई भी एक ट्रेन है जो विराम पोजीशन से, मतलब स्थिर पोजीशन से उसका यात्रा स्टार्ट करते हैं और जो फाइनल वेलोसिटी कितना में पहुंचा, पहुंचता है 10 मीटर पर सेकेंड, वो कितना सेकेंड में, 5 सेकेंड में। उसका एक्सीलरेशन पूछ रहा है, तो एक्सीलरेशन पूछ रहा है तो बोल रहा है कि एक्सीलरेशन का हम लोग एक फॉर्मूला होता है a is equal to V minus U by T. V मतलब अंतिम वेग, यू मतलब प्रारंभिक वेग, टी मतलब समय, ए मतलब एक्सीलरेशन। तो इधर जो अंतिम वेग है वो बोल दिया 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और जो प्रारंभिक वेग है वो तो विराम पोजीशन से स्टार्ट हुआ इसलिए 0, और टी जो है, टी है 5 सेकेंड, ठीक है, 5 सेकेंड। इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि a is equal to 10 metre per second, metre per second मतलब ऐसे लिखेंगे, और टाइम है 5 सेकेंड, ठीक है, 5 सेकेंड, और जो 10 मीटर पर सेकेंड और सेकेंड नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो जब डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, 5 टू ज़र टेन, तो 2 मीटर पर सेकेंड, क्योंकि नीचे second square, second into second, तो आंसर हो जाएगा 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर।
तो अब लोगों को मालूम पड़ा कि कैसे एक्सीलरेशन के यूनिट आता है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। जैसे वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड होता है तो वो जब सेकेंड नीचे आ जाता है और एक टाइम का सेकेंड होता है, इसलिए हो जाता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इसका यूनिट, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप लोग प्लीज़ नोट्स कर लीजिए। और आप लोग जो जो ये वाला फॉर्मूला नहीं जानते थे कि A is equal to A is equal to V minus U by T, वो शायद ये वाला फॉर्मूला जानते हैं कि U plus V is equal to U plus A T. शायद आप लोग ये वाला फॉर्मूला जानते हैं कि जब ऐसे भी जानते हैं कि V minus U is equal to A T, दोनों सेम फॉर्मूला है, सिर्फ ऐसे ए वाला फॉर्मूला से ए वाला फॉर्मेट से हम लोग बाकी सब कुछ करते हैं, ठीक है। Next, millimetre scale is millimetre scale in a micrometer is marked on. जो मिलीमीटर स्केल होता है वो माइक्रोमीटर का कहाँ इन कहाँ मार्क होता है, वो मार्क होता है जो जहाँ पे बैरल होता है, बैरल में मार्क होता है, ठीक है। जब बोलते हैं वर्नियर स्केल तो वर्नियर स्केल में भी, वर्नियर स्केल भी बैरल में मार्क होता है। जब अगर एक बैरल होगा और एक थिम्बल होगा तो इधर मेन स्केल मिलीमीटर स्केल इधर ही इंडिके इधर ही मार्क होता है, और जो वर्नियर स्केल रहता है वो इधर मार्क होता है, मतलब दोनों ही बैरल में मार्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जिग is used for. Jig कहाँ यूज़ करते हैं, जहाँ पे जॉब को होल्ड करना पड़ता हो, टूल को गाइड करना पड़ता है, उधर हम लोग जिग यूज़ करते हैं। और जहाँ पे सिर्फ जॉब को होल्ड करना पड़ता है उधर हम लोग यूज़ करते हैं ओनली फिक्सर, ठीक है। लेकिन guiding of the tool is the main function of the jig, ठीक है। Next question, if the two third of if two third of three fifth of one fourth of a number is 50, find the number. बोल रहा है कि देख के लग रहा है बहुत बड़ा क्वेश्चन है, कैसे सॉल्व करेंगे, तो बहुत इजी क्वेश्चन है, मैं बता दूंगा तो आप लोगों को बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इसका हो जाएगा, बोल रहा है कि ऑफ का मतलब क्या है। ऑफ का मतलब शायद आप लोग जानते हैं कि हम लोग जैसे जानते हैं बॉडमास, बी ओ डी, बी का मतलब ब्रैकेट, ऑफ का मतलब गुना होता है, ठीक है। जो मल्टीपल साइन होता है वही होता है। तो ऐसे बोल रहा है कि टू थर्ड मतलब टू थर्ड ऑफ, ऑफ मतलब इधर गुना, थ्री फिफ्थ, थ्री फिफ्थ गुना वन फोर्थ। जब भी ऑफ बोलेगा तब हम लोग मल्टीपल का साइन देंगे, वन फोर्थ, ठीक है, one fourth of a number मतलब ऑफ ए, ऑफ मतलब इंटू एक्स, नंबर क्या है पता नहीं तो नंबर को एक्स मान लेते हैं, इज इक्वल टू क्या बोल रहे हैं, इज फिफ्टी, ठीक है।
तो जब हम लोग इसको इसके काटेंगे टू हो जाएगा, थ्री थ्री से कट जाएगा, ठीक है। जब आंसर हो जाएगा x is equal to five hundred आ जाएगा। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ये सिर्फ आप लोगों को समझना है कि कैसे कैसे आ रहा है। देख देख के लग रहा है कि two third of three fifth of कैसे आएगा, तो सिर्फ कुछ नहीं है, टू थर्ड मतलब two by three into of का मतलब इंटू हो जाएगा, ठीक है। Next question, the least count of bevel protractor is, bevel protractor का लीस्ट काउंट क्या है? तो बेवल प्रोटेक्टर का लीस्ट काउंट है वन डिग्री। जब वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर बोलेगा तब हो जाएगा फाइव मिनट, ठीक है। और एक क्वेश्चन, कल एक स्टूडेंट मेरे को पूछा था कि स्मॉलेस्ट एंगल मेजरमेंट क्या होता है। स्मॉलेस्ट एंगल मेजरमेंट होता है सेकेंड, जो लार्जेस्ट एंगल मेजरमेंट होता है वो होता है रेडियन, ठीक है। क्योंकि आप लोग जानते हैं पिछला वीडियो में मैं सॉल्व किया था कि pi radian equal to one eighty degree, ठीक है, pi radian equal to one eighty degree, आप लोग याद रखना। तो लार्जेस्ट एंगल मेजरमेंट होता है radian. Next question, compare to sixteen gauge sheet twenty gauge sheet is. तो मैं वायर, जो वायर गेज है उसमें मैं क्लियर कर दिया कि वायर गेज क्या है। वायर गेज होता है एक डिस्क होता है, उसमें टोटल थर्टी सेवन होल रहता है, जिसका रेंज होता है जीरो टू थर्टी सिक्स। कभी निमी में जीरो टू थर्टी सिक्स है, कभी कभी जीरो टू फोर्टी देता है, तो जीरो टू फोर्टी भी राइट आंसर है, ठीक है। तो जब बोलेगा कि which of the following is the thinnest, तो फोर्टी इज़ द थिनेस्ट, ठीक है। तो क्वेश्चन में जब भी आता है तो जीरो का वैल्यू, जीरो जब होल होता है सबसे बड़ा होल होता है, और जो थर्टी सिक्स होल होता है सबसे छोटा होल होता है, ठीक है। तो जीरो से जब भी आगे बढ़ता है वन टू थ्री फोर होता है, तब होल का साइज कमता है, डिक्रीज होता है। तो क्या बोला, जब sixteen gauge sheet, sixteen gauge sheet का जब होल का साइज होगा, ट्वेंटी गेज सीट का होल का साइज छोटा हो जाएगा उससे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the property of a metal to be rolled और हैमर्ड विदाउट ब्रेकिंग और cracking into a thin sheets. मतलब बोल रहा है कोई भी एक मेटल है उसको हम लोग जब रोलिंग करेंगे कि हैमरिंग करेंगे तो वो पतली पतली सीट में बन जाता है, लेकिन उसमें कोई भी ब्रेकिंग, कोई भी टूटता नहीं है कि क्रैक होता नहीं है। तो ये कौन सा प्रॉपर्टी में होता है? ये मेलेबिलिटी प्रॉपर्टी में होता है। हम लोग थीन सीट से बनाते हैं। हार्डनेस मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, दूसरा मेटल को काट सकता है, इसमें कोई भी स्क्रैचेस वगैरह नहीं लगता। इलास्टिसिटी मतलब जैसे स्प्रिंग होता है, अगर हम लोग खींच के टेंशन, टेंशन में अगर खींचेंगे, जितना फोर्स से हम लोग खींचे तो अगर रिलीज़ कर देंगे तो वो ओरिजिनल शेप में बदल सक बदल जाता है, ओरिजिनल पोजीशन में भी चल जाता है। तो डक्टिलिटी प्रॉपर्टी क्या होता है, ये टेंशन में हम लोग जब खींचते हैं तब ये एक तार बन जाता है, कोई भी टूटता नहीं है, कहीं पे क्रैक भी नहीं होता, ठीक है। तो next question, in lathe machine when the tool is fed parallel to the rotation of the job work it will produce dash surface. जब कोई भी एक लेथ है, इधर हेड स्टॉक है, इधर टेल स्टॉक है, ठीक है, इधर टेल स्टॉक है। जब एक इधर एक जॉब लगे रहा था और टूल इधर से अगर फीड देंगे, इधर से इधर जब जाएगा, जॉब क्या बोले, parallel to the rotation of the work, जहाँ रोटेशन हो रहा है उधर अगर रोटेशन का पैरेलल हम लोग अगर टूल को फीड देंगे तो सिलिंड्रिकल सरफेस प्रोवाइड होता है, ऐसे एक सरफेस प्रोवाइड हो जाएगा, ऐसे बन जाएगा, सिलिंड्रिकल सरफेस होगा, ठीक है। तो कोई भी एंगल में अगर टूल को हम लोग देते तो वो टेपर्ड बन जाता, ठीक है। Next question, the teeth portion of hacksaw blade should be, जो टीथ पोर्शन होता है ना हैक्सो का, वो हार्डन एंड टेम्पर्ड होता है, क्योंकि हार्ड तो होना ही पड़ेगा, दूसरा मेटल को काट काटना पड़ रहा है। और जो टेम्पर्ड, अगर टेम्पर्ड नहीं होगा तो जब भी बीच बीच में अटक जाएगा तो टूट जाएगा ना, कि कोई भी गिर, अगर हैक्सो गिर जाएगा तो ब्लेड टूट जाएगा इजीली, इसीलिए हम लोग टेम्पर्ड कर लेते हैं। तो हैक्सो से एक इम्पोर्टेंट, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो बार्क 2019 में आया था कि हैक्सो का एक न्यू हैक्सो ब्लेड हम लोग यूज़ करते हैं तो कुछ देर बाद वो ढीला हो जाता है, क्यों होता है? ज़्यादातर स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर गलत करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्ट्रेचिंग ऑफ ब्लेड, क्योंकि हम लोग जब भी प्रैक्टिकल करते हैं तो हैक्सो में जितन पहले टाइट दे देते जितना हो सके, तो कुछ देर मतलब पंद्रह मिनट तक जब हैक्सोइंग करेंगे उसका बाद ऑटोमेटिकली वो गर्म हो जाता है, गर्म होने से वो मेटल भी धीरे धीरे एक्सपेंड होता है, मतलब बढ़ते रहता है, तो स्ट्रेच हो जाता है, इसीलिए फिर से ढीला हो जाता है। तो कभी फिर से ढीला हो जाता है, फिर हम लोगों को टाइट करना पड़ता है। प्रैक्टिकल जो जो अच्छा से किया वो उस, उसको समझ में आ जाएगा शायद, तो इसलिए फिर से हम लोगों को हैक्सो को टाइट करना पड़ता है। तो इसीलिए कि stretching of the blade, blade stretch हो जाता है, इसीलिए हम लोगों को वो जो विंग नट है ढीला हो जाता है। तो आंसर ज़्यादातर स्टूडेंट क्या लिखते हैं कि विंग नट ख़राब हो जाता है इसीलिए, लेकिन विंग नट ख़राब होने से ऐसे कुछ नहीं होता, ठीक है। विंग नट ख़राब होने से होना होता तो जब न्यू हैक्सो ब्लेड लगाने से पहले भी होता, लेकिन एक्चुअल एक्चुअल जो इसका आंसर है स्ट्रेचिंग होता है, ब्लेड स्ट्रेच हो जाता है। Hand tool use for cutting thin sheets, कौन सा एक हैंड टूल है जो थिन पतली सीट को काटने में मदद करता है, तो यूज़ करता हूँ, तो कौन सा स्नीपर है, स्नीप जिसको मैं बोला कल ही बोला था, जिसके बारे में मैं अभी डिस्कस कर दिया कि स्नीप जो 1.2 mm तक मेटल को कट सकता है, ठीक है, 1.2 mm मेटल को कट सकता है। और इस एक होता है स्ट्रेट स्निप जो एक्सटर्नल कर्व को काटने के लिए और स्ट्रेट लाइन में काटने के लिए यूज़ होता है, और एक होता है curve snip, curve snip internal surface, internal जो जो सर्कल रहता है उसका अकॉर्डिंग कोई भी सीट को काटने के लिए यूज़ होता है, ठीक है। Next question, Which is generally applied for identification of unevenness of two mating parts. जब कोई भी दो मेटिंग पार्ट्स जो मिलने वाला पार्ट्स को हम लोग चेक करेंगे कहाँ का उसका टचिंग कर रहा है, तो चेक करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, प्रूसियन ब्लू उसका बीच में लगा देते हैं, ठीक है। एक मार्किंग मीडिया है, ठीक है। Next question, which of the following is the least percentage in environment of earth. जो पृथ्वी का पर्यावरण में सबसे कम प्रतिशत गैस क्या है, तो सबसे कम मात्रा में है कार्बन डाइऑक्साइड, इसका मात्रा शायद ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट, ठीक है। और आर्गन का देखेंगे, आर्गन का ज़ीरो पॉइंट नाइन परसेंटेज, ठीक है। तो आर्गन को कभी-कभी बोलते हैं इनर्ट गैस, कभी-कभी नहीं, आर्गन इनर्ट गैस का अंदर आता है, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन अगर 21 से समथिंग, 21 पॉइंट समथिंग आता है, नाइट्रोजन 78 पॉइंट समथिंग रहता है, सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन रहता है, ठीक है। तो ये सब हम लोगों को जानना चाहिए। सबसे ज़्यादा पूछेगा तो क्या होगा, सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन होगा, सबसे कम कार्बन डाइऑक्साइड होगा। Which furnace is use to produce wrought iron, कौन सा फर्नेस हम लोग यूज़ करते हैं रॉट आयरन को प्रोड्यूस करने में। रॉट आयरन प्रोड्यूस करने के लिए हम लोग पडलिंग फर्नेस यूज़ करते हैं, पडलिंग फर्नेस। जो क्यूपोला फर्नेस यूज़ होता है वो होता है कास्ट आयरन को प्रोड्यूस करने में। जो ब्लास्ट फर्नेस यूज़ होता है वो होता है पिग आयरन को प्रोड्यूस करने में। और जो इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस होता है वो स्टील को प्रोड्यूस करने में यूज़ होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइंड सिमिलर, एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, बहुत बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। बोला सिमिलरिटी निकालने के लिए फोर्टीन इज टू सेवेंटी, मतलब इसका बीच में क्या रिलेशन है, इसका रिलेशन तो ज़रूर है। फोर्टीन इंटू अगर फाइव करेंगे तो सेवेंटी आ जाएगा। तो अगर इधर कौन से एक संख्या है, दो संख्या जो गुना करने से वही आ जाएगा। तो सत्ताईस के साथ अगर फाइव गुना करेंगे तो आ जाएगा, आप लोग देख सकते हैं, सॉरी ये शायद सत्ताईस इंटू वन थर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि सत्ताईस के साथ अगर पाँच गुना करेंगे तो सेवन फाइव ज़ीरो फाइव थ्री ये वन थर्टी फाइव हो जाएगा। Sorry for this mistake, typing में मिस्टेक हो गया। सत्ताईस इंटू फाइव अगर करेंगे तो वन थर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो next question, what is the zero reading of fifty seventy five M M outside micrometer. जो रेंज है बोल रहा है कि fifty to seventy five M M इसका रेंज है। तो जब जीरो रीडिंग पूछेगा तब हो जाएगा फिफ्टी एम एम, और जब मैक्सिमम रीडिंग पूछेगा तो सेवेंटी फाइव एम एम, ठीक है। Next, Kinetic energy of car thousand K G moving at one metre per second. Kinetic energy का क्वेश्चन मैं बहुत बार डिस्कस कर दिया हूँ और इधर से क्वेश्चन आने वाला है। काइनेटिक एनर्जी से क्वेश्चन आरआरबी में, रेलवे में आता है, तो हम लोग, हम लोगों के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो इसरो में भी आएगा कि। तो काइनेटिक एनर्जी निकालने का फॉर्मूला हम लोग को जानना चाहिए। के ई, मैं बहुत बार बता दिया काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, half M V square. Half M मतलब मास, तो हाफ इंटू मास मतलब थाउजेंड के जी, और वी मतलब वेलोसिटी, वेलोसिटी वन स्क्वायर। तो इसको अगर काटेंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच सौ हो जाएगा, तो पाँच सौ जूल इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, kinetic energy, potential energy, work का जो यूनिट होता है वो होता है जूल, हीट का ऐसा यूनिट होता है जूल। अब लोग ये सब एक का साथ दूसरे को कॉम्बिनेशन कर लेना, बहुत जल्दी आप लोग को याद रहेगा कि जूल किसका किसका यूनिट है। जूल किसका यूनिट है, वर्क डन की यूनिट है, एनर्जी के यूनिट है, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी के यूनिट है, हीट का ऐसे यूनिट है। ऐसे एक जगह में लिख लीजिए, आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। Next, a micrometer has an error of positive plus zero point zero two M M, मतलब पॉजिटिव एरर है इसमें zero point zero two. What is the correct reading in M M when the micrometer reads twenty five point four one M M. तो मैं पहले ही बता दिया था कि जब भी कोई एरर से क्वेश्चन आता है तो एक फॉर्मूला होता है पॉजिटिव एरर के लिए, एक्चुअल रीडिंग, एक्चुअल रीडिंग, ठीक है, क्या होता है, observe reading, observe reading minus error. तो ऑब्जर्व हम लोग क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं, इधर ऑब्जर्व वैल्यू क्या दिया है, ऑब्जर्व वैल्यू दिया है कि twenty five point four one, और एरर क्या है, एरर হচ্ছে, तो एरर है माइनस, अगर प्लस लिखेंगे जीरो पॉइंट जीरो टू, ठीक है, ब्रैकेट दे देंगे। तो नेक्स्ट लाइन में क्या होगा, नेक्स्ट लाइन में होगा actual reading is equal to twenty five point four one minus plus minus में माइनस हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू, तो ये जब हो जाएगा twenty five point three nine M M. तो एक्चुअल रीडिंग हम लोग का निकाल के आ जाएगा twenty five point three nine M M. तो अगर इधर नेगेटिव एरर निकालने के लिए बोलता तो क्या होता, अगर इधर सोच लो अगर माइनस है, माइनस जीरो पॉइंट जीरो टू है, नेगेटिव एरर के लिए हम लोगों को क्या होगा, माइनस मतलब नेगेटिव एरर है, तब एक्चुअल रीडिंग क्या होगा, actual reading, Equal to observe reading reading minus error, same formula, लेकिन ऑब्जर्व रीडिंग में क्या दिखा रहा है 25.41, माइनस एरर में क्या दिखा रहा है 0.02। ये जब हो जाएगा 25.41 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 0.02, ठीक है। तो टोटल आ जाएगा एक्चुअल रीडिंग 25.43, ठीक है। तो फॉर्मूला सेम है, फॉर्मूला सेम रहेगा, observe reading minus negative error की पॉजिटिव एरर। तो नेगेटिव एरर जब हो जाएगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और जब पॉजिटिव एरर हो जाएगा तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन हैं, थोड़ा समझ रहे हैं। बोल रहा है कि case hardening is done on, case hardening मतलब केस को हार्ड करना, जो सरफेस है उसको हार्ड करने के लिए एक वायर रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी देने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं माइल्ड स्टील। मतलब माइल्ड स्टील में कार्बन परसेंटेज कम रहता है, जिसमें कार्बन परसेंटेज कम रहता है वो कम हार्ड है, इसलिए उसको हार्ड बनाने के लिए, उसको वायर रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी देने के लिए हम लोग सिर्फ सरफेस को हार्ड करना चाहते हैं, इसीलिए हम लोग करते हैं केस हार्डनिंग। केस हार्डनिंग तब होता है जब कार्बन परसेंटेज 0.15% रहता है, 0.15% रहता है, ठीक है। तो सिर्फ उसका जो ऊपरी सतह है उसको हार्ड कर देता है। तो माइल्ड स्टील का दूसरा नाम है लो कार्बन स्टील, आप लोग याद रखना, ठीक है। लो कार्बन स्टील में 0.3% तक कार्बन रहता है एटलीस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the property of a metal by virtue of which the metal can be bent और स्ट्रेच विदाउट फेलियर। कौन सा एक प्रॉपर्टी है मेटल का जिसमें मेटल को बेंड कर सकते हैं और स्ट्रेच कर सकते हैं, स्ट्रेच करने के बाद भी वो कभी फेलियर नहीं होता, मतलब टूटता नहीं, ठीक है। तो कौन सा प्रॉपर्टी है मेटल का, ये टफनेस होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं टफनेस प्रॉपर्टी। तो टफनेस क्या है, टफनेस मतलब ब्रिटलनेस को कम करना, ठीक है, उसको बोलते हैं टफनेस। और टफनेस के लिए हम लोगों को कौन सा ट्रीटमेंट करना चाहिए, हीट ट्रीटमेंट। टफनेस के लिए हम लोगों को टेम्परिंग करना चाहिए, ओके। तो टेम्परिंग जब करते हैं तब 400 डिग्री सेंटीग्रेड का नीचे हम लोग प्रीहीट करते हैं, ठीक है। Next, which of the following is non chip removal process. कौन सा एक प्रोसेस है जिसमें कोई भी चिप्स नहीं निकलता? तो मशीनिंग ऑफ शेपर में चिप्स निकलता है, थ्रेड कटिंग में निकलता है, गियर हॉबिंग में निकलता, लेकिन स्पिनिंग ऑफ लेथ में नहीं निकलता। एक फॉर्मिंग ऑपरेशन है, एक जैसे प्रेस करके वो एक फॉर्म हो जाता है, जैसे हम लोग कोई कटोरा बनाते हैं कि कोई भी थाली बनाते हैं तो इधर से स्पिनिंग ऑफ लेथ से हम लोग बनाते हैं। एक चक और टेल स्टॉक का बीच में कोई भी एक ब्लैंक जॉब को रख के हम लोग एक टूल से, प्रेसिंग टूल से प्रेस करते हैं तो वो अलग-अलग शेप में आ जाता है, ठीक है। Next question, तो ये फॉर्मिंग ऑपरेशन है। Taper shank drills are taken out of the spindle by taper cotter is called. जो जो टेपर शैंक ड्रिल होता है उसमें रहता है मोर्स टेपर। तो मोर्स टेपर में क्या होता है, हम बोला Morse taper self holding taper. हम उसमें जो, जो टेपर एंगल होता है वो थ्री डिग्री होता है, बहुत कम एंगल होता है। तो हम लोग जैसे ड्रिल को लेके, उम, ड्रिल को लेके जब भी स्पिंडल का ऊपर ऐसे थोड़ा ऊपर प्रेस कर देते तो ऑटोमेटिकली वो सेल्फ हो जाता, सेल्फ होल्ड हो जाता, मतलब खुद होल्ड हो जाता। तो होल्ड होने के बाद उसको निकालने के लिए हम लोगों को एक टूल चाहिए, जैसे टेपर क्वार्टर। जैसे क्वार्टर मतलब जैसे टैप क्वार्टर फाउंडेशन बोल्ट होता है। क्वार्टर फाउंडेशन बोल्ट कैसे होता है, ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे होता है। तो क्वार्टर ऐसे ही एक शेप जैसा एक टूल रहता है, तो उसका मदद से हम लोग टेपर शैंक ड्रिल को स्पिंडल से निकालते हैं। उस टेपर क्वार्टर को बोलता है ड्रिफ्ट, ठीक है। तो उसका मदद से हम लोग टेपर शैंक ड्रिल को स्पिंडल से निकालते हैं। Next question, what is our channel name. हम लोगों का चैनल का नेम क्या है, कुछ नहीं है, जस्ट नॉर्मली मैं क्वेश्चन दिया था कि आप लोग जो एग्ज़ाम दे रहे हैं आप लोगों को शायद पता रहना चाहिए कि कौन सा चैनल एग्ज़ाम प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। तो फ्री ऑफ कॉस्ट मैं एग्ज़ाम प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप लोग भी देख रहे हैं। इससे भी अच्छा अच्छा मैं टेस्ट प्रोवाइड करूँगा। एनसीएल के लिए आप लोगों का प्रिपरेशन बहुत अच्छा हो जाएगा। जैसे मैं वीडियो पोस्ट करता हूँ, अगर कोई कोई स्टूडेंट वो वीडियो डेली देखेगा और नोट्स करता रहेगा, वो अगर पढ़ के जाएगा तो उधर तो उधर से at least six sixty seventy percent question आ जाएगा, ठीक है। तो अगर अब लोग अगर ऐसे हम लोगों को साथ देते रहोगे तो मैं भी और मैं भी और अच्छा अच्छा वीडियो दे सकता हूँ तुम लोगों के लिए जो एग्ज़ाम में आने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो और शेयर करो, लाइक करने से मेरे को अच्छा लगता है, ठीक है। नेक्स्ट, तो हम लोगों का चैनल का नेम है tech mechanical and electrical. Next, which reamer has a long taper lead. कौन सा रिमर का लॉन्ग टेपर लीड होता है? तो हैंड रिमर का लॉन्ग टेपर लीड होता है, क्योंकि वो सेंटर में जब भी आता है तो होल का अंदर घुस जाता है तो ऑटो ऑटोमेटिकली वो सेंटर में आ जाता है, ठीक है। और इसका हैंड रिमर में एक स्क्वायर टैंक रहता है, ऊपर में जो रहता है उसको स्क्वायर टैंक रहता है, क्योंकि वो टैप रेंज से होल्ड करने के लिए हम लोग स्क्वायर टैंक रखते हैं। और रिमर बनता है हाई कार्ब, रिमर बनता है हाई स्पीड स्टील से। In grinding wheel the symbol V represents, जो वी होता है वो रिप्रेजेंट करता है टाइप ऑफ बॉन्ड। जैसे टाइप ऑफ बॉन्ड मतलब ये होता है विट्रीफाइड बॉन्ड, जैसे रेजोनॉइड बॉन्ड के लिए हम लोग बी से डिनोट करते हैं, ठीक है, rubber bond R, resinoid reinforce मतलब बी एफ, ठीक है, तो ऐसे हम लोग डिनोट करते हैं। Next question, gauges use to measure the thickness of the wire of और ए सीट। कौन सा गेज यूज होता है सीट का थिकनेस और वायर का थिकनेस मेजर करने के लिए? ये होता है वायर गेज। तो वायर गेज के बारे में मैं बहुत बार डिस्कस कर दिया हूँ, ठीक है। रेडियस गेज, रेडियस को मेजर करता है। प्रोफाइल, जैसे प्रोफाइल हम लोगों को ट्रायंगुलर जो प्रोफाइल रहता है उसका अकॉर्डिंग हम लोग प्रोफाइल गेज बनाते हैं। स्लिप गेज, स्लिप गेज हम लोगों को जहाँ पे क्लियरेंस चेक करना पड़ता है उधर हम लोग स्लिप गेज डालते हैं, ठीक है। Next, there are deers and peacocks in a zoo. एक चिड़ियाघर में हिरन और मोर है। By counting heads there are 80। सिर का जब गिनती करते हैं तब कितना होता है? 80। जब माथा का संख्या कितना होता है टोटल दिख रहा है 80 माथा है। तो हम लोग ये जानना चाहिए कि एक पीकॉक का और एक डियर का एक ही हेड होता है ना, तो कोई भी अगर जगह में चिड़ियाखाना में 10 पीकॉक रहेगा तो 10 ही हेड दिखाएगा। तो ऐसे ही सेम है, मतलब टोटल संख्या है 80 है। तो next, the number of their legs, तो लेग का संख्या कितना है उसका जो उधर जो टोटल पीकॉक और डियर है तो लेग का संख्या दिखा रहा है 200, ठीक है। तो how many peacocks are there, उधर मोर कितना है, तो हम लोग को ये लिखना है जितना पीकॉक है और मयूर है टोटल संख्या कितना 80, तो एक्स प्लस वाई हम लोग लिख सकते हैं 80, ठीक है, क्योंकि एक्स डियर है और वाई पीकॉक का संख्या है, ठीक है। तो टोटल संख्या कितना, x plus y is equal to x plus y is equal to 80। अगर हम लोग देखेंगे डियर का कितना, जो हिरन है तो उसका कितना लेग होता है, 4 लेग होता है, तो ऐसे लिख सकते हैं। तो डियर का कितना लेग होता है, 4 लेग होता है, तो ऐसे लिखेंगे फोर एक्स प्लस एक पीकॉक, एक मोर का कितना लेग होता है, 2 लेग होता है, इसलिए लिखेंगे two y is equal to कितना बोल रहा है, 200 लेग बोल रहा है। तो 200 लेग मतलब टोटल लेग का भी निकल गया और एक संख्या का भी निकल गया, तो ये दोनों इक्वेशन को हम लोग समान करेंगे, ठीक है। तो समान करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट लाइन में मैं बताता हूँ। Four x plus two y is equal to दो सौ, और बोला तो उधर पहला लिखा लाइन में लिखा था कि एक्स प्लस, उधर पहला लाइन में लिखा था x plus, sorry x plus y is equal to eighty. तो इसको हम लोग ऐसे घुमा ऐसे तो लिख सकते हैं ना, 4 से अगर टोटल को टोटल को 4 से अगर गुना करेंगे तो क्या होगा, 4 से गुना करने से हो जाएगा four x plus four y, ठीक है, is equal to कितना होगा, is equal to हो जाएगा थ्री ट्वेंटी हो गया। तो इसको अगर हम लोग माइनस करेंगे, इधर माइनस साइन देंगे, माइनस माइनस, जब साइन चेंज करेंगे तो four x minus four x ये कट जाएगा, और इधर क्या रहेगा माइनस फोर वाई से प्लस टू वाई अगर माइनस हो जाएगा तो क्या होगा, minus two y is equal to minus one twenty zero हो जाएगा, इधर से जब हो जाएगा तो ऐसे नेक्स्ट लाइन में लिख सकते कि minus two y is equal to minus one twenty, ठीक है। तो माइनस माइनस कट जाएगा तो y is equal to sixty आ जाएगा। तो y किसका संख्या था, y पीकॉक का संख्या था ना, तो y कितना संख्या था, y पीकॉक, मतलब सिक्सटी पीकॉक है उधर, ठीक है, और बाकी जो ट्वेंटी है वो डियर है। तो ऐसे भी हम लोग कैलकुलेशन कर सकते हैं ऑप्शन का हिसाब से। अगर देखेंगे सिक्सटी अगर डियर होगा तो सिक्सटी पीकॉक होगा तो उसका जो लेग होगा वो वन ट्वेंटी, ठीक है, और बाकी जो बीस हिरन है तो उसका जो एक एक हिरन का अगर चार लेग होगा तो बीस हिरन का एट्टी लेग होगा, तो टोटल हो जाएगा दो सौ। तो लेग का संख्या दो सौ निकल रहा है ना। इजी, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। ज़्यादातर इस क्वेश्चन में हम लोग ऑप्शन टेस्ट कर लेते हैं, तो आप लोग भी ऑप्ट तो आप लोग भी ऑप्शन टेस्ट कर लीजिए। ऑप्शन टेस्ट करने से बहुत जल्दी आंसर आ जाएगा। तो एनसीएल का पेपर आज मैं पूरा कंप्लीट कर दिया हूँ। जितना ज़्यादा एक्सप्लेन करना था मैं उतना ही ज़्यादा एक्सप्लेन कर दिया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि इससे भी और अच्छा अच्छा वीडियो टेस्ट मैं प्रोवाइड करते रहूँगा जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करना, कमेंट करके बताना कि कोई भी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है कि नहीं, कोई भी गलती किया है कि नहीं। अगर कोई गलती हो जाएगा तो गलती तो सबसे होता है ना, गलती हो जाए तो मेरे को बताना कि इधर एक गलती हो गया, क्योंकि स्पीड में बोलता हूँ तो एक एक दो गलती हो जाता है। और एक बात सही है कि मैं कोई प्रोफेशनल टीचर नहीं हूँ, मैं भी एक स्टूडेंट था, तो मेरे को लगता कि मेरा जो नॉलेज है एटलीस्ट जितना का थोड़ा सा भी नॉलेज है वो है आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। शेयर करने के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, और कोई भी गलती हो तो उसके लिए सॉरी पहले से बोल देता हूँ, ठीक है। चलो बाय, थैंक यू, आज के लिए इतना ही।